हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हमारा क्वेश्चन है, लोक संबंध के मार्ग में आने वाली प्रमुख बाधाओं का उल्लेख कीजिए। तो इस क्वेश्चन का जो है मैं आप लोगों को आज की इस वीडियो में आंसर बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम हेडिंग डालेंगे लोक संबंध में आने वाली प्रमुख बाधाएँ, और इसमें जो है हमारी मेन हेडिंग है ये। उसके बाद हमारे इसके अंदर हेडिंग हो जाएगी फर्स्ट भाषा बाधा। तो इसमें हम लिखेंगे कि भाषा का असहित और सामंजस्यपूर्ण उपयोग बाधा उत्पन्न कर सकता है, जिससे सही संबंध नहीं बन पाते। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी हमारी सांस्कृतिक अंतर। तो इसमें हम लिखेंगे कि विभिन्न सांस्कृतिक विचारधाराओं और अंशों के कारण लोगों के बीच समझौता करना मुश्किल हो सकता है, जिससे लोगों के बीच असामंजस्य उत्पन्न हो सकता है। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी विभिन्न धार्मिक आदान प्रदान। तो इसमें हम लिखेंगे कि विभिन्न धार्मिक मान्यताओं और आदतों के कारण संबंधों में विघ्न उत्पन्न हो सकता है, जिससे समझौता करना कठिन होता है। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी आर्थिक असमानता। तो इसमें हम लिखेंगे कि आर्थिक असमानता के कारण लोगों के बीच समझौता करना मुश्किल हो सकता है, क्योंकि सामाजिक और आर्थिक विभिन्नता संबंधों को प्रभावित कर सकती है। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी हमारी इसी में सामाजिक मानकों की बाधा। तो इसमें हम लिखेंगे कि लोगों के बीच विभिन्न सामाजिक मानकों और अपेक्षाएँ होती हैं जो समझौता करने में रुकावट डाल सकती हैं। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी स्वास्थ्य संबंधित बाधाएँ। तो इसमें हम लिखेंगे कि स्वास्थ्य संबंधित मुद्दे जैसे कि मानसिक स्वास्थ्य, शारीरिक रूप से असुविधा या रोग भी संबंधों को प्रभावित कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी समय में कमी। तो इसमें हम लिखेंगे कि आधुनिक जीवन शैली में समय की कमी के कारण लोग अपने समय को लोगों के साथ बिताने में कमी महसूस कर सकते हैं, जिससे समझौता करना कठिन हो सकता है। तो दोस्तों ये था इस क्वेश्चन का आंसर। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आप लोगों ने जो हमारा WhatsApp Group है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group का लिंक दिया हुआ है, तो आप लोग क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and have a good day.